वकील बहु जनक पेशे से एक बहुत अच्छी वकिल थी लेकिन कहते हैं न बहु कितनी भी बड़ी तोप क्यों न हो सास के सामने तो भीगी बिल्ली ही होती है अरे जनक क्या बात है आज रोटी नहीं मिली अभी तक ये तेरा कोट नहीं है जो आज फैसला ना हुआ तो कल की तारीक मिल जाए रोटी तो रोज वक्त मैं चाहिए हाँ मा जी रोटी तो कब की बन गई मैंने आपको कहा तो खाना खाने के लिए आपनी शैद सुना नहीं होगा जज नहीं हूँ मैं तेरे कोट की सास हूँ सास कोई दलिल फाल्दू की मत देना यहाँ बहुत जानती हूँ मैं इन वकिलों को अपनी बात उपर रखने के लिए जूठ बोलने में जरा भी नहीं सोचते तभी वहाँ जनक की ससुरा जाते हैं अरे भागवान क्यों बेचारी के काम को कोस्ती रहती है हमेशा मैं भी तो था वहाँ जब यह आई थी तुझे रोटी खाने को बुलाने के लिए सास को तो अब गुसा आजाता है कि कैसे किसी ने बहु की साइड ले ली अरह वाजीवा वो तो मैं जानती थी कि कोई ना कोई गुवा तो ये पेश कर ही देगी पर मैं तो अब सीधा खाना खा कर सोने जाऊंगी मुझे आदत नहीं है किसी से बहसा बहसी करने की पता नहीं कैसे ये वकिल इतना दिमाग लगा कर खुद तो जुठ बोलते ही है साथ में जुठे गवाबी ले आते हैं जनक को सास की ताने सुनने की अब आदत सी पढ़ जाती एक दिन जनक वकिल की ड्रेस पर काला कोट पहन कर कोट के लिए निकल ही रही होती है की अरे कहा चली काला कोवा बन कर टोक दियाना अब कोट तो वकिल वाले ड्रेस पहन कर ही जाओंगी न वा भी वा दामिनी तो मैंने भी देखी है सन्नी पाजी ने ऐसा ही कोट पहना था और कहा था कि तारीक पर तारीक तारीक पर तारीक मतलब की कोई बात करनी है तो बोलिए वना वक्त नहीं है मेरे पास खराब करने के लिए अरे पता नहीं तुझ में क्या देखा मेरे बेटे ने सारा दिन वकिलो वाली बहस करती है भूली भाली सास के साथ अच्छा सुन जो इतनी बहस मेरे आगे करती है न जर आपने बास से कर ले जो एक साल भी ना हुए तेरी शादी को और काले कपड़े पहना दिये अंदर जा और लाल कोट पहन करा पता तो चले के नई नविली शादी हुई है अरे माजी कोट में मेरा बॉस क्या करेगा ये तो पूरे देश की ड्रेस है वकिलों के लिए लेकिन सास तो ठहरी सास अच्छा तो कोई जरुवत नहीं है दो चार साल कोट जाने की शादी थोड़ी पुरानी हो जाए तब इजाज़त दे दूँगी मैं तुझे काले कपड़े पहनने की अब क्या था मन मार कर जनक को लाल रंग का कोट पहन कर कोट जाना पड़ता है उसकी जाने की बाद अहा बड़ी आई पुरे देश की ड्रेस की बात करने वाली अर पहना दिया ना लाल कोट अब सास आए दिन या तो जनक को उसके काम का ताना देती या फिर उसका काम छुड़वा देने की धंकी तंग आकर एक दिन जनक पती से कहती है मैं सोचरियों कि कोट जाना बंदी कर दू अरे क्यों यार इतना अच्छा करियर है क्यों चोड़ने की सोचरियों अरे लाल रंग का कोट पहन कर जाना पड़ता है हर बात पर सास्ताना देती है कि वकिल तीज होते हैं सवाल जवाब करते हैं जूठी दलीले देते हैं अरे तो ठीक है ना वो जो कहती है अपनी समझ से कहती है लेकिन तुमको तो पता है ना कि सचाई क्या है जनक को पती की बात से होसला मिलता है कि तभी घर पर कुछ लोग आ जाते है अरे आये आये पंची साहब कैसे आना हुआ अरे भाबी जी आपको तो पूरा महला जानता है कि आप कितना बोलती है फिर हम यहाँ बहुरानी की कोई शिकायत नहीं बलकि अपनी परेशानी लेकर आए है ससुर जी खुश हो जाते है हाँ हाँ मैं अभी बहु को बलाता हूँ जनक वहाँ आती है सबको नमस्ति करके बैठ जाती है बहुरानी हमारे गाउं में बड़ी मुसीबत आ गई है अब तो पूरे गाउं की जिम्मेदारी मानो तुम्हारे कंदो पर है अरा ना ना इससे तो घर की जिम्मेदारी पूरी नहीं होती ये गाउं की जिम्मेदारी क्या लेगी पापी जी आप चुप हो जाओ यहाँ पड़े लिखे लोगों की बात हो रही है आप जाओ जरा रसोई से सब के लिए चाह लेकर आओ मैं काफी लूँगी हाँ हाँ वकिल साहिबा के लिए काफी सास सर पैर सब पटकर वहाँ से निकल जाती है बहु गाउं में पानी नहीं आ रहा है पड़ोसी राज्ये ने हमारा पानी रोग रखा है हम इसका मामला तो बड़े कोट में चलेगा पंच जी लेकिन ऐसा क्यों? वो राज्ये हम लोगों से पानी के पैसे मांग रहा है अब आदे गाउं में पानी की सप्लाई खत्म हो गई है बहु राणी अच्छा पंच साहब बात गाउं की है तो मैं जरूर कीस लड़ूंगी यहाँ एक बार फिर सास की एंट्री हो जाती है अरे वा जीवा ये काम करवालो आप हमारी बहु से बहुत अच्छा करती है मैं हूँ सीधी सादी सास इस लड़की ने कैसे लड़ लड़कर मुझे साइड कर रखा है ये तो अब आपको पता चल ही जाएगा अरे भाबी जी आपकी आवाज तो पुरे गाउं को सुनाई पड़ती है जब आप बहुरानी को सुन्दर बचन सुना रही होती है अरे वकील बहु मिली है फकर करो फकर हाँ जी हाँ सारी फकर तो हम लोग ही करें अब जो केस लड़ेगी और पानी गाउं में आ जाता है तो पंच सहाब लिख कर देना होगा कि हेंड पाइप में सबसे पहले मेरी बालटी और घड़ा भरेगा अरे फिर तो हम बहुरानी के नाम पर घर पर ही सप्लाई दे देंगे लेकिन ये इतना असान नहीं है बहु गाउं के पास अभी वकिल करने की भी पैसे नहीं है तो हरे पंच सहाब ये मेरे गाउं का मामला है मैं आप से एक भी पैसा नहीं लूँगी सास को बहु की बात पर गुसा आ जाता है लेकिन सबकी जाने के बाद जनक मन लगाकर गाउं की परिशानियों को दोर करने में लग जाती है और वो दिन भी आता है कि जनक केस जीच जाती है अरे आज तो प्लंबर आकर घर तक पाइप लगा गया है खुश हो जाओ बेरे कारण तुम लोगों को घर के अंदर ही पानी मिल जाएगा